बगवान के जितने गुर्णगान करें बहुत थोड़े हैं किसी शिष्ष ने गोतम बुद्ध बगवान से पूछा था कि आपने तो बहुत कुछ प्राप्त किया है सब कुछ जाना है थोड़ा हमें भी बतलाईए तो बुद्ध कहते हैं कि जितना भी मैंने जाना है उसरुप ऐसे ही है जैसे प्रत्वी में से कोई एक कण को मैंने जान लिया हो यह अनन्त को यह परमेश्वर को कोई नहीं जान पाया है यह अनन्त है अखंडे, अच्छेदे, अभीदे अध्वैतम अच्चुतम अनाधिम अनन्त रूपम आध्यम पुरान पुरसम नवयोवनम्च वेदेशू दुरलभम एदुरलभम आत्म भागतो गुविन्दमादि पुरुषम तमावं भजामी वेदेशू दुरलभम उन्हें जानने के लिए चलोगे तो कभी नहीं जान पाओगे शुदुरलभम वेदेशू दुरलभम एदुरलभम आत्म भागतो लेन आत्म भागतो यानि जो बगवान के परम प्रेमी भागते हैं अर्जुन जैसे उदव जैसे प्रलाद महराज जैसे ध्रुग महराज जैसे अधुरलभम उनके लिए अधुरलभ है उनको भागवान को समझ पाना बड़ा सरल है, क्यों? प्रेम आत्म भागतो क्योंकि प्रेम ही भागते हैं प्रेम बड़ी चीज़ है, प्रेम से ही परमीशर को जाना जा सकता है, और कोई कारण नहीं है, कि शास्त्रों से ज्ञान से जानने की कोशिश करी, तो व्यर्थ हो जागा, भगवान को तो प्रेम से ही जाना जा सकता है, प्रेम कोई भक्ती कहा है, भक्ती विलोच नेन, प्रे भक्ती के चक्षु होने चाहिए प्रेम के चक्षु तब उनको उनकी पहचान होती है जल्दी से पहचान होती है फिर उजर्रे जर्रे में नजर आते हैं जर्रे जर्रे में है जहां की भगवान की किसी आँख वाले ने इसकी पहचान की वो छोटी छोटी चिडियों में भी व सूर्ये में उनीका प्रकाश है जल सरोतों में जल में स्वाद वोई है अगनी के रूप वोई है वायू के इसपर्ष वोई है आकाश में जो शब्द गुंसता है वो स्वेम भवान ही है ये भवान के कलाएं हैं, बिभूतियां है भवान ने कहा कि वेदों में रिगवेद में हूँ लिएन कभी हम यह उठा के नहीं देखते हैं जल सरोतों में गंगा में हूँ आज वेग्यानी के इस नतीजे पर पहुँचे हैं कि संसार के जितनी भी नदिया हैं उनसे 25 गुणा अधिक ऑक्सीजन गंगा के जल में है इसलिए उसका महत्व है ये विदेश के वेश्टन कंट्रीज के वेग्यान साइंटिस्ट ने इस बात को प्रूफ किया है लेकिन हमारे शास्त्र अनाधिकाल से कहते चले आ रहे हैं कि गंगा बगवान विश्णु के चर्णों का धोया हुआ जो चर्णा मरत है वो जल है जो ब्रह्मा जी ने अपने कमंडल में रखा था और भागीरत के प्रार्तना करने पर उस में से कमंडल में से एक धार जमीन प्राही वो गंगा है उसका मैत तो है साइंटिस्ट तो इस चीज को नहीं पहचान सकेंगे जान सकेंगे लिए उन्होंने जो अपनी यंत्रों से जो खोजबीन की है उन्होंने पाया कि विश्व में जितनी भी न दिया है उनसे 25 गुना अधिक ऑक्सिजन जीने की शक्ती गंगा के जल में है इसलिए गंगा जल का बड़ा महत है और जब आदमी शरीर त्यागता है तो गंगा जल उसको एक टपका डाल दो तो तुरंति विश्व भगवान की याद करता है कि विश्व के चर्णों से आई हुई है उसकी परमगती हो जाती है अंतमतास हो गता भगवान की याद करती हुए शरीर छोड़िया है तो धन हो जाता है उप्राणी अब्यास करेंगे जीवन भर तभी भगवान की अंत समय में याद आती है और अंत समय में याद बनी रही भगवान की तो निश्चित रूप से आप भगवान के धाम के वासी बन सकते हैं बैकुंठ के वासी बन सकते हैं केवल कहने मातर से नहीं कि पिता जी का स्वर्गवास हो गया या वैकुंट सिदार गए कहने से नहीं कहने से काम नहीं चलता ओता आत्मा को तसलिद देने के लिए बोलते हैं ऐसे या उनको गए हुए प्राणी का सम्मान करने के लिए बोलते हैं ऐसे सीधा नहीं बोलते कि मेरा बाप मर गया बोलते हैं स्वर्गवास हो गया चिठियों में लिखते हैं पिता जी का स्वर्गवास हो गया है फलानी दिन बारुआ है जरूर पदारना हरी कृष्ण हरी कृष्ण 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 हरी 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 राम हरी राम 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 हरी हरी ये परमरहश्मई महामंत्र भगवान को रिजाने का इसके नामों का जिनोंने आस्वादन किया है उनको ये प्रभाव मालूम है ये हमारी आत्मा को, हमारी भावना को निखारने के लिए बहुत बलशाली मंत्र है क्योंकि स्वैम भगवान की पवित्र नाम इसमें है Holy Names of God पवित्र नाम ही आपको पवित्र कर सकते हैं बागी तो कोई जरिया नहीं है जिए कपड़े में मेल जमा हो तो साबुन चाहिए तो तुरंत साफ और उज्वल हो जाता है Sunlight साबुन हो एक दम उज्वल हो जाता है ऐसे ही आपको कोई ऐसा पवित्र, परम, शक्तिवान नाम चाहिए ज़ा भावना को उज्वल करे हमारे और हमारी भावना उज्वल होगी तब ही हम सुखी होंगे ये कभी नहीं भूलना हम जितनी गंदी भावना के होंगे उतने ही हम दुख में होंगे, पूरी तरह, पेन, एंग्जाइटी, काम, क्रोध, मद, मोह, मत्सर, लाल, ये सब हमको सताएंगे, चारतों से घेरेंगे, ये छे दुश्मन कहां इनको, सडरी पूफ, ये सबसे बड़े दुश्मन है, हमारा पतन करने के लिए, हमको राश करने, हमारा हराश करने के लिए, हमको नरक तक लिए जाने के लिए, इनसे बचना चाहिए, यहाँ पर तीन गुणों का सत्रुए अध्याय में भगवान स्री कृष्ण ने बहुत विशेज जोर दे करके अर्जिन को कहा है, बोला है, ग्यान उपदेश किया है, सरदा के भी से में बतलाया, कि सरदा जो इर्दे में होती है, सरदा का उदे होता है, नाभी के इंदर से, इर्दे में आकर कि इसका फूल खिलता है, सरदा बलवती होती है, सरदा के बिना प्रेम उदे नहीं होता पहले सरदा उदे होती है सरदा में प्रेम रुपी फल पकते हैं सरदा ही नहीं है आपको बहुआन के प्रती या किसी के प्रती तो प्रेम कैसे उदे होगा पिर सरदा कैसे उदे हो ये भी समझ लेना चाहिए क्योंकि सरद्धा उद्ध होने के लिए हमको तत्व ग्यान चाहिए तत्व ग्यान से हमारी भावना उज्वल होती है एक माँ अपने बेटे को पुत्र को चोटे बच्चों को बार बार नाम ले लेके पुकारती है तो उनके प्रती बहुत इसने है पैदा हो जाता है जन्म के समय ना रहा हो लेज़े बच्चा दो साल का तीन साल का चार साल का आठ साल का डवलब जैसे जैसे बढ़ता है ऐसे ही और अधिक प्रेम बढ़ता है मा का क्यों क्योंकि वो बार बार उसके नाम ले लेके दिन में सौ बार पुकारती है अरे बेटे अरे रामलाल अरे क्रिशनलाल अरे जो भी नाम रख दिया हो तो प्रेम उद्य होता है ऐसे कभी हम हरी को अब उनके नामों से पुकारते हैं तो हरी के प्रति हमारे इर्दे में प्रेम जागरी तो होता है प्रेम जागरी तो होता है तो फिर उनको जानने की कोशिश करते हैं जानने की कोशिश करते हैं भगवान को तो शास्त्रों को कंसल्ट करते हैं ज्ञान प्राप्त करते हैं गुरुजी के चरणों में बैठते हैं जिनको अनवव हो गया है अनववान का आत्मा का साक्षात कार हो गया है बगवत साक्षात कार हो गया है ऐसे संतों के चरणों में जाके सर टेकते हैं कि हमको भी कुछ ग्यान मिले उस ग्यान से सरद्दा पैदा होती है जो अन्भावस महान आत्मान किया जिन्होंने तत्त से उस इश्वर को पैचाना जाना वो ग्यान उपदेश करता है उनके वाक्यों में सर्द्धा पैदा होती है, गुरु के वाक्यों में, फिर उन वाक्यों से प्रभु में सर्द्धा पैदा होती है, परमेश्वर में सर्द्धा पैदा होती है तवी तो भगवान सरी कृष्ण ने उबदेश किया तद्विधी प्रणी पातेन परिप्रशनेन सेवया उबदेख्षंती ती ज्ञानम ज्ञानिनस्त तत्वदर्शिना हे अर्चुन तु मेरे किसी ऐसे भक्त की शरण में जा जो मुझे तत्व से जानता हो वो तुझे ग्ञान उबदेश करेगा जिस ग्ञान को प्राप्त करके तु मुझे जान लेगा तो ग्ञान से भगवान को जाना जाता है सरदा प्यदा होती है सरदा से प्रेम के हमकुर निकलते हैं, प्रेम के फल पकते हैं, ब्रक्ष पड़े, बेल फैलते हैं, प्रेम लता, प्रेम की बेल, मीरा बाई जैसे गाती है, अब तो प्रेम फैल गई, अब तो बेल फैल गई, आनंद फल होई, मेरो तो गिरधर गोपाल दूसरों ना कोई, अ सारा बिश्व ब्रह्मान समाईत है इसलिए तो अद्वत कहें के बोला भगवान को कि सब कुछ तो उसके अंदर ही है हम भी आप भी सारे पसूप पंची जल तालाब समुद्र सब भगवान के अंदर है तो गुरुजी भी भगवान के अंदर ही है बार नी मीरा कहते है कि मेरो तो गिर्दर गोपाल दूसरों न कोई जाके सिर्पे मोर मुकुट मेरों तो पती सोही। संतन धिंग बैठ बैठ लोकलाज खोई। संतन के बीच में जाकर मेरा नाचने लगी। भगवान की गुणगान करतने लगी। तात मात भाई बंधू आपणों न कोई मेरे तो गिर्दर गोपाल दूसरों न कोई अस्वन जल सीच सीच। अब तो छट पटाती है प्रभु से मिलने बहुत बियोगी नहीं बन गई। भगवान की विरह में भगवान से मिलने के लिए मीरा का हिरदे चट पटाने लगा। तो चट पटाता है भगत मिलने को तो प्रेम के आशू मरते हैं। मिलने के लिए कभी रुदन करता है कभी हंसता है कभी की। महा बहाओ में चला जाता है। मेरा भाई कहती है अस्वन जल सीच सीच। प्रेम बेल बोई अब तो बेल फैल गई। आनंद फल होई मेरो तो गिरदर गोपाल। अरी मा मेरा तो गिरदर गोपाल है और दूसरा कोई नहीं है। भगवान की शरण में आए भगवान के पवित्र नामों का जाप कीजिए। इस शरण में आने का एक सीधा मार्ग है। उन्हें कभी नहीं बिसा रहे हैं। उठते बैठते, सोते जागते, नाते दोते, खाते पीते, चलते फिरते, बच्चों को खिलाते, कमाई करते। कभी भी भगवान को नहीं बुलाई है। भगवान आपके इरदे में आपके प्रते एक छोटे से छोटे भाव को भी भगवान पकड़ते मालूम हैं। क्या आप क्या विचार कर रहे हैं? आपके कर्मों के विचारों के साक्षी हैं. पूरे विश्व के साक्षी भगवान हैं. आत्मा के अंदर वो विशेस्ता है जो परमात्मा के अंदर है, परमीश्वर के अंदर है. अंश रूप से जैसे सागर की बूंद में वोई गुण तत्व है जो सागर के अंदर है जैसे सागर सौल्टी है ऐसे यो बूंद भी सौल्टी है तरल है ऐसे ही हम बगवान के यह अंश है आत्मा है इसलिए गुण धर्म हमारा और हमारी पेवर कॉंशेसनेस का बगवान से मिलता है एकदम लेन हम उसे इस्तिति पर नहीं है हमा हम पेवरिटी को खो चुके इसलिए भी बगवान को भी पहचानते नहीं और बगवान को तो दूर अपने आपको ही नहीं पहचानते और जीवन जीते हैं या तमोगुण में या रजोगुण में कोई-कोई संत सत्वगुण में जीता है अपनी जीवन को कोई-कोई पुर्णात्मा सत्वगुण में जीती है अपनी जीवन को निस सत्वगुण सुखकारी है इसलिए तो भगवान ने देखो यहां पर कितना सुन्दर स्लोकों में यह तीनों गुणों का वर्णन किया है। आहर का चैप्टर रखा भगवान ने सत्रु अध्या के प्रारव में। आहर भगवान ने क्यों रखा? क्योंकि यह मनुष्य यह प्राणी यह पल्ची यह देवता यह देवियां यह ब्रह्मा, बड़े-बड़े, सभी आहर के ही रूप हैं। यह साड़ा हमारा शरीर यह आहर का ही स्वरूप है, जो जो आहर हमने किया, खाया पिया, वो ही तो डवलप हुआ है। चाहे वो मा के गर्व के अंदर कुछ आहर मिला हो, या भार आने पर इस्तन पान करके मिला हो, या बड़े होने पर जैसा भी अन खाया हमने, अन खाया, वेजटेबल्स खाई, फ्रूट खाई, दूद पिया, माखन, मलाई खाई, उसे से यह शरीर डवलप हुआ है। तो प्रारम में टीचिंग देने वाली मा है, वो पहला गुरू है, समाज का, यह शरीर का, बच्चे का, अपनी बच्चे का मा गुरू है। जैसे जैसे मा उसको खिलाती पिलाती है, बच्चा खाता है, पीता है, और बड़ा होता जाता है। और उसकी भावना में वो जैसा भी खिलाती है, वैसा जड़ पकड़ लेता है, कि यही भूजन अच्चा है, मेरी मा खिला दिये। इसमें दोश क्या है? शुद्ध दूद है गाय का, पनीर है, मक्षन है, घी है, मिसरी है, गन्य का रस है, सुंदर गेहों की रोटिया हैं, बासमती चावल हैं, खाखा के में शरीर खुश है परसन्नू, तो जो शुद्ध मा होती है, वो सतोगुनी भोजन खुद भी करती है अपनी पती को भी करवाती है, और अपनी बच्चों को भी करवाती है, तो वो शरीर, उस परिवार के शरीर सतोगुन में प्रबल होते हैं, उनके भावना में, मन मस्तिस्क में, बुद्धी में सतोगुन प्रबला वस्थाम होता है, सतोगुन की परसंटेज हाई होती है, ब स्वत्र गुंदाबा देता है लिए जिन घरों में बच्चों को वाइल एंटी फूड खिलाते हैं बच्चवन से ही कैकड़े का सूप पिलाओ गव के बच्चड़े कटते हैं संसार में उचलते हुए खिलाओ कंचड़े बिच्चु खिलाओ मक्की मच्चर खिलाओ टूना मच्चली खिलाओ सूवर तीतर कबूतर खिलाओ जैसे जैसे खिलाओ खिलाएंगे बच्चे को और खुद भी खाएंगे ऐसे उस परिवार में शरीर पैदा होते हैं वाइल एंटी वो दुख दाई है वो और तमोगुन के अंदर वो परिवार बढ़ा होगा वो अंदकार में बठकेगा दुख पाएगा बीमारियों में चट पटाएगा अपने इस जनम को भी खराब करेगा और अगले जनम को भी खराब करेगा बच्चे दारू पियेंगे बड़े हो कि क्यों उनके पिता जी न लेकिन साइन्टिस्ट भी बहुत क्लोज में गए हैं कि शराब ज्यादा शराब पीने से ये हमारे ब्रेन के सेल्स नस्ट हो जाते हैं पूरी तरह आदमी बिक्षिप्त पागल की तरह हो जाता है जीते जी ड्रंका हर्ट फिर भी वो कहते हैं कि थोड़ी मात्रा में एक पैक जैसे लगा लिया खीक है उचीत है लिए शास्तर तो थोड़ी मात्रा में भी अलाव नहीं करता आईरवेट तो बिल्कुल अलाव नहीं करता ना कोई जानवर खाना और ना शराब पीना ये दुखदाई हैं दुख शो काम है प्रदा ये बीमारी को देने वाले चिंताओं को देने वाले और दुखों को देने वाले हैं रजोगुन है ये तमुगुन है तमुगुन तो पूर्णतया विनष्ट कर देता है नहीं मनुष्य का ही नहीं सभी प्राणियों का भोजन प्रकरति ने नियुक्त किया है मनुष्यों के उपर दो विशे स्क्रपा भगवान की स्वयम की है वो उपदेश करते हैं शास्त्रों में भगवान ने गीता में कहा है कि पत्रम पुस्पम फलम तोयम यो में भक्तिया प्रैश्चती तद हम भक्ति उपर तम अशनामी प्रियतात मना हम जो मेरा भक्त प्रेम से मुझे कोई बेजटेबल पत्रम पत्ता गोभी पत्ते की सब्जियां बहुत आते हैं आप जानते हैं चोड़ाई, पालग, पत्ता गोभी पत्ते में सारी बेजटेबल आ गई है पुस्पम, फूल, फूल गोभी फूल, गुलाब के फूल कमल के फूल कमल डंडी, कमल ककडी यह सब सब्जियां बनती हैं पत्रम पुस्पम फलम फल सुन्दर फल तमाम फल है यह अन्वी फल है अन्वी फल है ड्राइ फ्रूट से है यह सब फल है पत्रम पुस्पम फलम तोयम तोयम यह जल शराब नहीं बोला भगवाने कि कोई बक्त मुझे शराब अरपन करे तो मैं स्वीकार करता हूं ग्रेंड क पैग मार लेता हूँ, कि मेरे बक्त ने अर्पन किया, ने भगवान ने नहीं का, तोयम मिंस जल, जल के लिए बोला, शुद्ध जल, ये शुद्ध लोग होते हैं, सात्विक बुद्धी के लोग होते हैं, वो जल पान करते हैं, जल पीते हैं, ना कि शराब, कोको कोला भी और पैपसी कोला भी, उनके लिए बीमारी का घर है, नहीं पीते हैं, है ही, प्रूफ है, इस बात का, इन यूयर्क सिटी के अंदर, यहां के गवर्नर, कितनी कौशिश मायर, मयूर, कितना कौशिश करते हैं, इसको बंद करने के लिए, कि ये सुगरी चीजे मत प्यों, पैपसी कोला, कोको कोला, इसे डायबेटिक्स परकड़ती हैं, बीमारी आप है, बढ़ती हैं, नहीं, तोयम, जल, फिर दूद है, मक्षने, मलाई है, घी है, दही है, अमरित है, पांच अमरित का हा, अइरवेद ने और शास्त्रों ने, पंच अमरित, दूद है, घी है, मिश्री गुड कन्य का रस है, मीठा, ये सब अमरित जल है, ये पांच अमरित है, पंच अमरित कहके बोला, भगवान को अरपन करते हैं, जिसे हमारी बुद्धी में गुसे, कि जो चीज भगवान परमिश्वर स्वीकार कर रहे हैं, गिरेन कर रहे हैं, वो कितनी उत् इसलिए उनको अमरित का नाम दिया, ये अमरित है, ये मरते हुए को भी जिला देते हैं, ये नरक में जाते हुए को भी बचा लेते हैं, ऐसी बुद्धी में पलेटा मार देते हैं, शुद्ध कर देते हैं, जो गव को आपने हरी गास खिला करके, घर में पालाओ, प्रोट मेहत्व है उस दूद का पान करना चाहिए पीना चाहिए वो गुणकारी दूद है लेकिन जिन गायों की डेरी में से डेरियों में से दूसरी पडोसी गायों को ले जा ले जाके काटा जा रहा है और जो बच गई बैलेंस में उनको अननेचुरल प्रकरत रूप से एक लंबा इंजेक्शन दे करके और थुनों में एलेक्ट्रिक मसीन की द्वारा जो दूद को निकालते हैं खीचते हैं वो दूद में कहां प्रेम और कहां वो तत्व जो तत्व एक सुन्दर पाली हुई गाय के दूद में होता है याद रखिए जब मा भी अपने बच्चे को दूद पिलाती है इस्तनपान कराती है तब वो जिस हिसाब से भी इस्तनपान करा रही है उसी प्रकार से उस दूद से उस बच्चे की बुद्धी और मन डवलप होते हैं और भावना इसलिए जो सच्चे ईरदे की माता हैं वो बच्चों को दूद पिलाती होई इस्तनपान बोटल का दूद नहीं अपनी इस्तन का दूद तो दूद पीता रही है उस बच्चे को उसका हिर्द है प्रेम भरा होगा वो जीएगा जब तक लेना आज कल तो अस्पताल में पैदा होता है बच्चा हुआ है बोटल शुरू कर देते हैं वो भी मा के द्वारा नहीं नर्सेज या दाई माई गर पर जो भी कोई अपनी क्या बोलते हैं नैन काम पड़ कैसे ही प्रेमेर्द है में प्रपन पेगा बच्ची गया है आहार का बड़ा मेहत है हमारी शरीर जो ही दिखाई दे रहे हैं यह आहार के रूपे यह अन्द में कोश है शास्त्र पांच कोश्चों का वर्णन करते हैं उसमें पहला अन्द में कोश है अन्द में क प्रान वाईव अंदर जाती है और अपान भार आती है ये दूसरा है ये यानि हम कहां पर पांच कोशों के परकोटे के बीतर बैठी हुई एक आत्मा है उसका वरनन करती है शाथ कि अन्न में कोश है पूरा छैपिट का पिर प्रान में कोश है इनका बहुत बड़ा-बड़ा महत्व है इनका आपके सांसों का आपके प्रानों का चलने का क्या प्रियोजन है वो प्रान ऐसे ही काम करवा लेता है क्रोध में जो प्रान वायू पान अपान चलता है सांस लेते हैं और सांस छोड़ते हैं क्रोध में कुछ और रूप हो जाता है इनका बोजन करते हैं उस समय कुछ और रूप हो जाता है, सोते हैं जब और रूप हो जाता है, कहिए कि प्राण में कोश ही आपके रूप को चेंज करता है, आपके वातवन को चेंज करता है, तो आपकी प्राण में कोश भी अन्न में कोश के बाद निर्मित हुआ बना है.